बहुत समय पहले की बात है एक पहाड पर एक राक्षस रहता था वह बहुत शक्तिशाली था वह पास के गाउं में घुस जाता और जो भी उसके सामने आता वह उसको उठा कर पहाड पर बनी अपनी गुफा में ले जाता था और उसे खा जाता था आज तो मजा ही आ गया आज तो बहुत हट्टा कट्टा शिकार हाथ लगा है इसे खाने में तो बहुत मजा आएगा इसी दोरान बहुत से गाउं वाले जक्तिशाली भी हो जाते थे अरे मर गए रहे राक्षस तेरा नास मिटे मेरी तो टांग ही तूट गई हाए रहे कोई मेरी मदद करो लगता है सब के सब कावाले भाग गए अरे कोई तो मेरी मदद करो तभी उसका दोस्त हरिया वहाँ पहुचता है अरे कालिया तुम्हें ज्यादा चोट तो नहीं लगी हाए रहे मेरी तो टांग ही तूट गई यार हरिया हमें इस राक्षस का कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा इस राक्षस ने तो हमारा जीना ही दुश्वार कर दिया है जब भी इसका मन करता है यह हमारे गाउं पर हमला कर देता है और नजाने कितने लोग इसके अतंक का शिकार बन जाते हैं तुम सही कहते हो कालिया, हम गाउंवालों को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, हमें काम करते हैं, आज ही सब गाउंवाले मिलकर गाउं के मुख्या के पास चलते हैं, और उनसे इस समस्या का समाधान निकालने को कहते हैं फिर सब गाउं वाले मिलकर मुख्या के पास जाते हैं मुख्या जी आज तो हदी हो गई वह राक्षस रामु को उठा के ले गया और बहुत से गाउं वाले भी जखमी हो गए है अगर ऐसे ही चलता रहा तो हम सब गाउं वालों को ये गाउं छोड़ के जाना पड़ेगा कृपा करके आप कोई समाधान निकाले हम उस राक्षस का सामना नहीं कर सकते इस समस्या का एक ही समाधान है कि हम खुद ही हर महीने एक आदमी उस राक्षस को भेट स्वरूब दे दे ताकि वह गाउं वालों पर हमला ना करे मुझे लगता है मुख्या जी सही कह रहे है अगर हर महीने कोई ना कोई खुद ही अपने आपको उस राक्षस को सौप देगा तो उसे गाउं पर हमला करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी तो फिर ठीक है कालिया और हरिया तुम दुनों कल पहाड पर राक्षस की गुफा पर जाओगे और उसे इस प्रस्ताओ के बारे में बताओगे अरे मर गह रे ये मुख्या तो मुझे मरवा के ही छोड़ेगा मुख्या जी मुख्या जी मेरी तो टांग में चोट लगी है और तुमने उस राक्षस का सामना पहले भी किया हुआ है इसलिए तुम ही जाओगे ठीक है हुजूर जैसे आपकी इच्छा फिर कालिया और हरिया दोनों जंगल की ओर चल देते हैं कुछी देर में वह राक्षस की गुफा के पास पहुच जाते हैं वह जैसे ही राक्षस की गुफा में घुसते हैं वहाँ हर तरफ कंकाल का धेर लगा होता है वे बहुत डर जाते हैं अरे मारे गयरे लगता है ये सारे कंकाल गउवालों के हैं ए भगवान मुझे बचाओ ये राक्षस तो इंसानों को कच्चा ही खा रहा है हमारा क्या होगा कालिया तू डर मत कुछ नहीं होगा चल अंदर की ओर चलते हैं फिर वे गुफा में और अंदर की ओर चल देते हैं थोड़ी दूर जाने पर राक्षस उनके सामने आ जाता है वाह अभी तो मेरा भोजन खत्म भी नहीं हुआ था और तुम दोनों खुद ही मेरा भोजन बन कर आ गए हाँ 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 अरे मर गए रहे हैं अब हम नहीं बचेंगे हरिया ये तो हमें खाने की बात कर रहा है राक्षस जी हम गाउवालों की तरफ से आपके लिए एक प्रस्ताव लाए है कैसा प्रस्ताव राक्षस जी आपको शिकार करने के लिए बार-बार हमारे गाउवालों पे हमला करना पड़ता है तो हम गाउवालों ने सोचा कि आपको इतना कष्ट ना दे हम खुद ही हर महीने एक आदमी आपको भोजन के रूप में भेज दिया करेंगे ताकि आपको गाउवालों पर हमला करने की तकलीफ ना उठानी पड़े अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात है मुझे मन्जूर है लेकिन एक बात याद रहे अगर मेरा भोजन पहुँचने में देरी हुई तो मैं पूरे गाउव पहमला कर दूँगा और किसी को भी जिवित नहीं जोड़ूँगा जी हम समझ गए हुजूर अपके भोजन में देरी नहीं होगी अब हमें जाने की आग्या दे इतना बोल कर वह दोनों वहां से दुम दबा के भाग जाते हैं और इसी तरह एक महीना खत्म होने वाला होता है देखो भायों कल एक महीना पूरा हो जाएगा और हम ऐसे किसी एक को उस राक्षस के पास उसका भोजन बनके जाना पड़ेगा तो बताओ कौन जाएगा उस राक्षस का भोजन बनकर सभी गाउं वाले एक दूसरे की तरफ देखते हैं, सभी बहुत डरे हुए होते हैं, लेकिन कोई जानी के लिए तयार नहीं होता अरे घसीटा चंद जी को भेज़ दो, इनकी उम्र तो वैसे ही हो चुकी है, थोड़े दिनों में ये भगवान को प्यारे हो जाएंगे, क्यों ना मरने से पहले ये कोई अच्छा काम करके जाएं क्यों बै कालिया, तुझे क्या मैं बुड़ा दिखाई देता हूँ, हैं, अभी तो मुझे एक और शादी करनी है, तू क्यों नहीं चला जाता राक्षस के पास, तेरे तो आगे पीछे कोई रोने वाला भी नहीं है मुख्या जी, मैं कही नहीं जाने वाला, आप किसी और को चुन लें देखो घसीटा चन जी, इस गाउं में सबसे उम्रदरा शक्स तो आप ही हैं, मुझे लगता है आप अपनी पूरी जिन्दगी जी चुके हैं, राक्षस के पास आपको ही जाना पड़ेगा अरे मूर्ख मुख्या, तेरा नास मीटे, मुझे राक्षस का भोजन बनाने की बात कर रहा है कालिया, एक काम करो, इनके हाथ पैर बांध कर, इन्हें राक्षस के पास छोड़ाओ ठीक है मुख्या जी, जैसी आपकी आग्या फिर वे गाउंवाले घसीटा चंद के हाथ पैर बांध कर, उन्हें राक्षस के पास ले जाने लगते हैं फिर गाउंवाले उस राक्षस की गुफा में पहुँच जाते हैं राक्षस जी, आपका भोजन तयार है, जल्दी आजाओ इतना बोल कर, वे वहाँ से दुम दबा के भाग जाते हैं अरे वाँ, ये गाउंवाले तो अपनी जुबान के बहुत पक्के निकले अरे ये क्या, ये तो कोई बूढ़ा है हे राक्षस जी, मुझे छोड़ दो, मैं तो बूढ़ा हूँ आपको मुझे खा कर क्या मिलेगा, मेरे अंदर तो मांस भी नहीं है मैं तो हड्डियों का धांचा हूँ इस बुढ़े को यहां भेज कर, इन गाउवालों ने मेरे साथ धोखा किया है ए बुढ़े, तू मेरे किसी काम का नहीं है, भाग यहां से और गाउव के मुखिया को कह दियो, अगर एक घंटे में मेरा भोजन नहीं भेजा तो मैं पूरे गाउपे हमला कर दूँगा अरे भागो रे, अपनी जान बचा के भागो अरे हरिया, देख तो, ये बुढ़ा तो भागता हुआ यहीं आ रहा है लेकिन ये बच कैसे गया, राक्षस ने इसे खाया क्यों नहीं अरे मूर्ख गाउवालो, तुमने मेरे साथ ठीक नहीं किया अब तुम सब भुकतोगे अबे बुढ़े, तु बच कैसे गया, तुझे तो हम राक्षस की गुफा में छोड़ कर आये थे न कालिया, तुने सही का, लेकिन उस राक्षस को तुमारे जैसे हटे-कटे भोजन की चाह है उसने कहा है, अगर एक घंटे में उसे भोजन नहीं मिला, तो वो पूरे गाउव पर हमला कर देगा अब क्या करें? अब हमें कोई जवान आदमी को भेजना पड़ेगा सब गाउवाले एक दूसरे की तरफ देखते हैं, लेकिन किसी की भी हिम्मत नहीं पड़ती मुख्या जी, अगर इस गाउव के किसी भी मर्द में अपनी कुर्बानी देनी की हिम्मत नहीं है, तो मैं जाऊंगी, मुझे जानी की आग्या दे हाँ हाँ मुख्या जी, ये सही कह रही है, मीरा को ही जाने दे अरे चुपकर कलिया, अगर हम मर्दों के रहते एक औरत राक्षस के पास चली गई, तो आसपास के गाउं में हम मर्दों की क्या इज़त रह जाएगी नहीं नहीं मीरा, मर्दों के रहते तुम्हें जाना पड़े, इस से शर्म की बात हमारे लिए और कोई नहीं ही होगी लेकिन मुख्याजी, जब कोई मर्द जाने को तयार ही नहीं है, तो फिर किसी न तो जाना ही होगा न कोई मर्द है जो अपनी इच्छा से उस राक्षस के पास भोजन बन कर जाए सब गाउवाले एक दूसरे की तरफ देखते हैं लेकिन कोई जाने को तयार नहीं होता मुख्या जी कोई फायदा नहीं है ये सब डरपोक हैं मुझे जाने की आग्या दें फिर मीरा हाथ में मशाल लिए अकेले ही जंगल की ओड चल देती है अरे तुम्हें पता चला मीरा राक्षस का भोजन बन कर गई है हमें उसकी मदद करनी चाहिए हाँ हाँ तुम सही कहती हो चलो हम सब उसके पीछे चलते हैं वही दूसरी तरफ मीरा राक्षस के पास पहुँच जाती है ये राक्षस मैं तुम्हारा भोजन बन कर आई हूँ तुम मुझे खा सकते हो तुम्हारे गाउं में कोई आदमी नहीं बचा क्या जो उन्होंने तुम्हें भेच दिया तब ही गाओं की सारी उरते हाथों में मशाल लिये वहाँ पहुच जाती हैं अरे ये क्या? इतनी सारी उरते कहां से आ गई? तुम अकेली नहीं हो मीरा, हम भी तुम्हारे साथ हैं आज इस राक्षस को मजा चखा कर ही रहेंगे फिर वे सारी औरते उस राक्षस पर मशालों से हमला कर देती है राक्षस डर के मारे भागने लगता है और भागते भागते पहाडी से नीचे गिर जाता है और मर जाता है अरे देखो ये राक्षस तो पहाडी से गिर कर मर गया और इस तरह गाउं की सब औरते मिलकर उस राक्षस पर विजय प्राप्त करती हैं